Hi everyone, this is Aniket. तो गाइस कैसे आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता है, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं diploma 1st semester physics के Important क्वेश्चन एंड टॉपिक के बारे में। जी हाँ गाइज, ये जो Important क्वेश्चन एंड टॉपिक्स है, अगर आप इनको कर लेते हैं तो आप अपने फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम में अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि गाइज यहाँ पे मैंने क्या किया है कि चैप्टर वाइज मैंने Important टॉपिक बताया है। टॉपिक इसलिए बताया है क्योंकि उस टॉपिक से क्वेश्चन कुछ भी आए आप डील कर सकते हो। तो मैंने क्या किया कि प्रीवियस 16 साल के क्वेश्चन को एनालाइज किया और एनालाइज करने के बाद जो टॉपिक निकल के आया सामने, उस टॉपिक को मैंने आप सबके सामने रख दिया। तो वो टॉपिक अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो उसके बाद उस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आए, और आएगा ही क्योंकि प्रीवियस 16 साल से आते आ रहा है तो इस साल भी आएगा ही, ठीक है। तो गाइज वो टॉपिक पढ़ने से आपका एक तरह से समझो तो चैप्टर भी कवर होगा और Important चीज भी आप पढ़ रहे होंगे। फिर गाइज उसके बाद मैंने चैप्टर वाइज Important क्वेश्चन भी बता रखा है, मतलब चैप्टर वाइज टॉपिक भी बता रखा है और चैप्टर वाइज Important क्वेश्चन भी बता रखा है। और वीडियो के एंड में मैं ये भी बता दूंगा कि उसका आंसर आपको कहां पे मिलेगा, ठीक है। और सबसे Important चीज मैंने यहाँ पे चैप्टर का एनालिसिस करके रखा है आपके सामने। एनालिसिस मतलब कि जैसे जो भी आपका physics का चैप्टर है, कौन कितने मार्क्स का आ रहा है, कौन सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है। सपोज that guys आपके पास बहुत ही कम टाइम है तो सबसे पहले आप स्कोरिंग चैप्टर्स को कंप्लीट करो, ठीक है। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि इस वीडियो में सारा चीज़ का निचोड़ है। कहते हैं ना गाइज, जो टॉपर होते हैं एग्जाम से पहले 7 दिन पढ़ते हैं और अच्छा रिजल्ट ले आते हैं। तो गाइज अगर आपको टॉपर बनना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इस वीडियो में पूरा Important क्वेश्चन है, Important टॉपिक है और पूरा मार्क्स एनालिसिस है। तो इसको अगर आप देख लेते हैं और 7 दिन सही से पढ़ लेते हैं तो आप अपने physics के एग्जाम में अच्छा मार्क्स स्कोर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को एक नए अंदाज में, एक साथ। सो गाइज अभी हम लोग देखते हैं मार्क्स एनालिसिस कि कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आता है। Then इसके बाद गाइज हम लोग देखेंगे Important टॉपिक और उसके बाद देखेंगे Important क्वेश्चन, और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से उस क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा। तो चलिए देखते हैं कि हमारा मार्क्स एनालिसिस क्या है।
हर चैप्टर के लिए physics के लिए। तो देखिए सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है unit and measurement. Unit and measurement यहाँ पे 6 मार्क्स का स्कोरिंग रखता है, 6 मार्क्स के लिए काफ़ी ज़्यादा Important है यूनिट एंड मेजरमेंट। फिर दूसरा है मैकेनिक्स। मैकेनिक्स में दो पार्ट होते हैं, एक होता है मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन और एक होता है एंगुलर मोशन। मतलब दोनों मोशन पे ही बात किया जाता है। तो एक जो स्ट्रेट लाइन है वो 10 मार्क्स का होता है और जो एंगुलर मोशन है वो 8 मार्क्स का होता है। मीन्स पूरा मैकेनिक्स 18 मार्क्स का होता है। उसके बाद गाइज अगर हम ग्रेविटेशन की बात करें तो ग्रेविटेशन 6 मार्क्स का होता है और वर्क पावर और एनर्जी वो भी आपका 6 मार्क्स का होता है। उसके बाद जो आपका सबसे Important चीज़ है, जो सबसे ज़्यादा मार्क्स का है, करीब ये 24 मार्क्स का होता है। तो ये जो चीज़ है ये है आपका general property of matter. General property of matter में आपको तीन चीज़ पढ़ना होता है, एक इलास्टिसिटी, दूसरा सरफेस टेंशन और तीसरा viscosity. Elasticity, surface tension and viscosity, ये तीनों मिला के 24 मार्क्स का होता है और ये काफ़ी Important चैप्टर है गाइस। अगर आप इसको और इसको, ये दोनों चैप्टर्स को अच्छे से कर लेते हो तो आपका मतलब पासिंग मार्क्स तो आप ऐसे ही ईजिली स्कोर कर लोगे, ठीक है। और जहां तक मैंने जो ये टॉपिक बताया है और जो Important क्वेश्चन बताया, अगर आप उतना कर लेते हो ना तो इनफ है 70 लाने के लिए, ठीक है। 70-75 लाने के लिए इनफ है। फिर उसके बाद हम लोग बात करते हैं हीट का, तो हीट 8 मार्क्स का होता है और एकॉस्टिक्स आपका 12 मार्क्स का होता है। एकॉस्टिक्स में भी दो पार्ट होते हैं, एक साउंड होता है और एक एकॉस्टिक्स ऑफ बिल्डिंग होता है। साउंड 6 मार्क्स का और एकॉस्टिक्स ऑफ बिल्डिंग भी 6 मार्क्स का। तो होप गाइस कि आपको मार्क्स एनालिसिस समझ में आ गया होगा कि physics में कौन चैप्टर कितना वेटेज रखता है, कितना मार्क्स का होता है। अभी थोड़ी देर बाद मैं यहाँ से हट जाऊंगा तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेना और इसके बाद हम लोग मूव करते हैं Important टॉपिक की तरफ। तो जल्दी से ले लो इसका स्क्रीनशॉट। सो गाइज अभी हम लोग देखते हैं Important टॉपिक को कि यार अपने पास कौन कौन सा Important टॉपिक है। तो सबसे पहला चीज़ अगर हम लोग यूनिट एंड मेजरमेंट में देखें तो यहाँ पे सबसे Important चीज़ होता है system of unit. System of unit you know कि आप समझते होंगे कि जैसे अपने पास बहुत सारे के सिस्टम होते हैं ना, जैसे CGS, MKS, मैंने जो लेक्चर बताया था यूनिट एंड मेजरमेंट का उसमें मैंने डिटेल किया था, है ना। तो सिस्टम ऑफ यूनिट में जैसे कि आपका CGS हो गया, MKS हो गया, FPS हो गया, ऐसा ही सिस्टम हो गया, तो उसको डिटेल में पढ़ लेना। फिर उसके बाद फंडामेंटल यूनिट पढ़ लेना, जो कि 7 फंडामेंटल यूनिट होते हैं उसको पढ़ लेना। फिर डेराइव्ड यूनिट पढ़ लेना, जैसे कि फोर्स का यूनिट क्या होता है, प्रेशर का यूनिट क्या होता है, स्ट्रेस का यूनिट क्या होता है, स्ट्रेन का यूनिट क्या होता है, उसको डेराइव करके निकालना पड़ता है, तो वो पढ़ लेना। फिर गाइज आपको प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी पढ़ना होता है, तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी पढ़ना और डेफिनेशन पढ़ना है यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ का, जैसे कि accuracy, precision and error. Error में भी तीन चीज का डेफिनेशन पढ़ना है, पहला है एब्सोल्यूट एरर, दूसरा है परसेंटेज एरर एंड तीसरा है रिलेटिव एरर, ठीक है। तो यहां से एक न एक डेफिनेशन आ जाता है क्योंकि बहुत बार देखा गया है किताब में और क्वेश्चन बैंक में।
तो यहाँ से पक्का है कि एक नया क्वेश्चन आ जाएगा थर्ड नंबर में से। फिर उसके बाद चौथे नंबर में आपको पढ़ना है न्यूमेरिकल एंड परसेंटेज एरर, मतलब अगर न्यूमेरिकल करोगे तो करना किस पे, परसेंटेज एरर पे करना और सिग्निफिकेंट फिगर पे करना, ये दो चीज पे न्यूमेरिकल करना। इसमें से एक पे पक्का है कि न्यूमेरिकल आएगा, ज्यादातर चांसेस है कि सिग्निफिकेंट फिगर पे आता है, लेकिन कभी ना कभी परसेंटेज एरर पे भी आ जाता है। खैर गाइस अभी हम लोग मैकेनिक्स पे बात करते हैं। मैकेनिक्स में मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन पे पहले बात करते हैं, जो कि 10 मार्क्स का है। इसमें सबसे पहला चीज है न्यूटन लॉ ऑफ मोशन। अब यहाँ पे जो भी न्यूटन लॉ होता है, ऐसा नहीं कि आपको simply Newton first law, second law, third law पढ़ना, नहीं, यहाँ पे आपको Newton first law, second law, third law पढ़ना है। मोमेंटम के केस में, डिफरेंशिएशन के केस में उसका डेरिवेशन होता है, आपके टीचर्स ने कराया होगा, नहीं कराया होगा तो आप एक बार क्वेश्चन बैंक या फिर मेरा जो आंसर शीट है उसको देखना तो समझ में आ जाएगा। न्यूटन लॉ ऑफ मोशन को थोड़ा डिटेल में पढ़ना है। फिर गाइज आपको पढ़ना है स्केलर एंड वेक्टर की, स्केलर एंड वेक्टर में क्या डिफरेंसेस है। फिर सबसे important conservation of linear momentum. Conservation of linear momentum का 2 पेज का डेरिवेशन होता है, तो वो डेरिवेशन आपको इंपॉर्टेंटली याद करना है, क्योंकि ये डेरिवेशन आता ही आता है। फिर उसके बाद simple problem on linear motion and momentum, linear motion and momentum पे कुछ प्रॉब्लम्स भी होते हैं तो वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद है गाइज एंगुलर मोशन, जो कि 8 मार्क्स का होता है। इसमें सबसे Important चीज है SHM, simple harmonic motion. SHM के ऊपर न्यूमेरिकल आएगा, कुछ कंडीशन डाल के न्यूमेरिकल दे दिया जाएगा या फिर कुछ डेरिवेशन दिया जाएगा। आगे हम लोग बात करेंगे, जब मैं क्वेश्चन बताऊंगा तो बताऊंगा कि SHM पे किस तरीके से क्वेश्चन आता है। फिर इसमें डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन में आपको यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी आ सकता है, एंगुलर एक्सेलरेशन आ सकता है और लीनियर वेलोसिटी आ सकता है। ये तीन डेफिनेशन है, इनसे ज्यादा नहीं आएगा। यहाँ पे मेन Important चीज है SHM, HSM से ज्यादा क्वेश्चन आने की चांसेस होती है। तो गाइज ये आपका टॉपिक, अगर आप टॉपिक को अच्छे से करते हो तो क्वेश्चन कहीं से भी सेट हो, इन्हीं टॉपिक से सेट होता है, क्योंकि प्रीवियस 16 साल के क्वेश्चन को देख के मैंने बनाया, तो क्वेश्चन कहीं से भी सेट हो इन्हीं टॉपिक से सेट होगा, इसीलिए टॉपिक को करना और बाकी जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसको मतलब एज आपको मैंने आंसर भी मिल ही जाएगा, ठीक है। तो उसका आप प्रिंट आउट निकलवा लेना और एज अ मतलब रिवीजन के लिए उसको रख लेना, ठीक है। और ऐसा नहीं कि जो आंसर मैंने दिया है वही याद करना है, आप कोई भी आंसर कैसे भी लिख सकते हो, याद कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो अभी हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है gravitation, work, power and energy, उस पर मूव करते हैं। तो गाइस जल्दी से ले लीजिए आप इसका स्क्रीनशॉट। सो गाइस अब हम लोग देखते हैं आगे के चैप्टर्स को। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा जो चैप्टर आ रहा है नेक्स्ट चैप्टर, वो है ग्रेविटेशन। ग्रेविटेशन में दो ही चीज है जो आपको सबसे ज्यादा Important है। पहला है कि universal law of gravitation. Guys इसमें आपको बताना है यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन होता क्या है, इसका डेरिवेशन बताना है, और डेरिवेशन बताने के बाद जी, जो कैपिटल जी होता है जिसको ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं, उसका आपको ऐसा यूनिट बताना है, उसका आपको डायमेंशन फार्मूला बताना है, और उसका आपको डेफिनेशन बताना है। तो ये जो टॉपिक होता है देखने में लग रहा है कि बस छोटा है भाई, लेकिन जब इसको आप डिटेल करोगे ना तो 3 से 4 पेज लग जाएगा केवल यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में। तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन काफी Important है, इससे क्वेश्चन आता है, 1-2 मार्क्स का भी क्वेश्चन आता है और कभी कभी 5 मार्क्स का भी क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट है गाइस वेरिएशन ऑफ जी, जो स्मॉल जी होता है ना, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या वेरिएशन क्वेश्चन पूछता है, जिसमें जो कि डेप्थ पे उसका केस क्या होगा और हाइट पे उसका केस क्या होगा। तो उसके लिए डेरिवेशन बनता है, डेप्थ का अलग बनेगा और हाइट का अलग बनेगा। इसमें एक और क्वेश्चन बनता है जी और कैपिटल जी के बीच में डिफरेंस, स्मॉल जी और कैपिटल जी के बीच में डिफरेंस। खैर वो कुछ सब चीज क्वेश्चन में मैं बताऊंगा, अभी ये टॉपिक है तो ये दोनों टॉपिक को अच्छे से करेंगे। उसके बाद गाइस हम लोग यहाँ पे देख रहे होंगे वर्क पावर एंड एनर्जी, जो कि 6 मार्क्स का है। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आता है definition of work power and energy. सबसे पहले आपको डेफिनेशन याद करना है वर्क का, पावर का, एनर्जी का। और बच्चों वाली डेफिनेशन याद मत करना, मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट होगा, क्योंकि आप diploma के स्टूडेंट हैं तो 9th class और 10th class वाला डेफिनेशन मत याद कर लेना कि the capacity to do work is called energy, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। मतलब थोड़ा सा डिफरेंट होना चाहिए, लगना चाहिए कि आप थोड़ा हायर एडुकेशन कर रहे हो, ठीक है। तो वर्क पावर एनर्जी का डेफिनेशन थोड़ा अलग होना चाहिए, फॉर्मूला से किसी भी चीज को दिखाने की कोशिश करना। Next, work done by torque. देखो यहाँ पे एक चीज होता है कि टॉर्क के हिसाब से, अब टॉर्क क्या होता है आगे अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो ठीक है, नहीं पढ़ा होगा तो आने वाले टाइम में मैं लेक्चर लेके आऊंगा तो पता चल जाएगा। तो work done by a torque, इस पे डेरिवेशन होता है, लेकिन आपको डेरिवेशन नहीं करना है, इस पे डेफिनेशन आपको बताना है, सिंपल। उसके बाद है numerical on potential and kinetic energy. Potential और काइनेटिक एनर्जी पे आपको न्यूमेरिकल बताना है, मतलब इस पे जो न्यूमेरिकल आते हैं पोटेंशियल और काइनेटिक पे, और इसका डेरिवेशन भी होता है तो डेरिवेशन भी कर लेना और न्यूमेरिकल भी कर लेना। और ये जो विस्कोसिटी है उसका पार्ट है। अभी हम लोग देखते हैं next chapter general properties of matter, जो कि 24 मार्क्स का है। इसमें 3 पार्ट होते हैं, elasticity, surface tension and viscosity. तो इलास्टिसिटी को देखते हैं। इलास्टिसिटी में आपको सबसे पहला चीज पढ़ना है हुक्स लॉ। हुक्स लॉ बहुत ही ज्यादा Important है, हुक्स लॉ पढ़ना है, स्ट्रेस एंड स्ट्रेन पढ़ना है। स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का definition, SI unit, dimension formula, stress and strain का कर लेना है और हुक लॉ को अच्छे से समझना है। नेक्स्ट है Young modulus, bulk modulus and modulus of rigidity. इन तीनों का डेफिनेशन, यूनिट और डायमेंशन तीनों करना है। Young modulus, bulk modulus, modulus of rigidity. Next chapter है आपका सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन में गाइस आपको कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स के बीच में डिफरेंस याद करना है, बहुत ही ज्यादा Important है कोहेसिव एंड एडहेसिव के बीच का डिफरेंस, उसको याद करना है। और सबसे ज्यादा important Laplace molecular theory. Laplace molecular theory maximum बार करीब 10 साल तक रिपीटेड आया है लैपलेस मॉलिक्यूलर थ्योरी, जिसको आप अच्छे से करेंगे। A numerical of relation between surface tension, capillary rise and radius of capillary. एक देखो, एक कैपिलरी ट्यूब होता है, ठीक है, सरफेस टेंशन में एक कैपिलरी ट्यूब होता है, उससे हम लोग उसका फ्लो चेक करते हैं, तो उसके बीच में ना एक रिलेशन बनता है, किसके बीच में, surface tension, capillary rise and radius of capillary के बीच में।
तो इसका डेरिवेशन पहले करना और इस पर जो रिलेशन बनता है उस पर न्यूमेरिकल भी आता है, capillary rise and capillary down पे, ठीक है। तो ये चीज को कर लेना, ये कैपिलरी ट्यूब का बहुत ही इंटरेस्टिंग केस होता है, तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ना क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल भी आएगा, हो सके तो डेरिवेशन भी आ जाए। नेक्स्ट है गाइज विस्कोसिटी। तो विस्कोसिटी में हम लोग सबसे पहला चीज करेंगे differentiate between streamline and turbulent force. Force बोलो या फ्लो बोलो, ठीक है। ये एक तरह का समझो कि विस्कोसिटी बेसिकली आपको देखा जाए तो पाइप में जो पानी आता है ना, तो उसी तरह का कुछ कॉन्सेप्ट होता है। तो अगर हम बात करें तो डिफरेंशिएट बिटवीन बोल रहा है यहाँ पे streamline and turbulent flow. Flow होता है एक्चुअली में, लेकिन यहाँ फोर्स दिया हुआ है तो फोर्स भी सेम वही चीज होगा, flow and force basically both are same. उसके बाद है डेफिनेशन, आपको डेफिनेशन पढ़ना है विस्कोसिटी का, दूसरा वेलोसिटी ग्रेडियंट का, वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होता है। फिर उसके बाद critical velocity and terminal velocity. Terminal और क्रिटिकल को बहुत अच्छे से पढ़ना, इस पे ज्यादातर चांसेस है कि ये क्वेश्चन आ जाए। गाइस अब इसके बाद हम लोग मूव करते हैं और देखते हैं आगे के चैप्टर्स, जैसे कि हीट हो गया और आपका एकॉस्टिक्स हो गया। तो चलिए मूव करते हैं, लेकिन उससे पहले आप ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। सो गाइस अब हम लोग देखेंगे बाकी के चैप्टर्स, जैसे कि आपका यहाँ पे हीट है और दूसरा है एकॉस्टिक्स। तो देखिए हीट में आपको क्या करना होता है, सबसे पहला चीज हीट 8 मार्क्स का है, तो इसमें आपको डेफिनेशन पढ़ना है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन और एक्सपेंशन होता है गाइस हीट में। तो एक्सपेंशन तीन तरह से होता है, लीनियर, एरियल एंड क्यूबिकल। तो उसका कुछ फार्मूला भी होता है और डेफिनेशन भी होता है, तो उसको आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको पढ़ना है numerical on the law of thermal conductivity and coefficient of expansion. तो कोएफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन और थर्मल कंडक्टिविटी के बेसिस पे डेरिवेशन भी करेंगे और न्यूमेरिकल भी करेंगे, तो ज्यादा बेनिफिशियल होगा। उसके बाद एकॉस्टिक्स की बात करें तो वहां पे दो चैप्टर, एक साउंड है एंड एकॉस्टिक्स ऑफ बिल्डिंग है। तो गाइस साउंड में आपको क्या करना है, डेफिनेशन पढ़ना है लॉन्गिट्यूडनल वेव का, है ना, फिर उसके बाद ट्रांसवर्स वेव का एंड स्टेशनरी वेव का, और उसमें जो रेजोनेंस कंडीशन बनता है उसको आपको पढ़ना है। फिर उसके बाद आपको पढ़ना है न्यूमेरिकल ऑन रिलेशन, ये वाला जो न्यूमेरिकल रिलेशन है V is equal to N lambda and resonance, इस रिलेशन के ऊपर डेरिवेशन करना है, कैसे ये रिलेशन आता है और इसका रेजोनेंस कंडीशन पढ़ना है और न्यूमेरिकल भी सॉल्व करना है, ठीक है। तो इधर के जो भी चैप्टर्स होते हैं ना, इसमें ज्यादातर न्यूमेरिकल आता है और कुछ डेफिनेशंस आते हैं। तो न्यूमेरिकल को अच्छे से समझेंगे, मतलब इसका डेरिवेशन अगर आप कर लोगे तो न्यूमेरिकल ऑटोमेटिक सही से होगा। उसके बाद एकॉस्टिक्स ऑफ बिल्डिंग में आए, जिसमें मटेरियल की बात करते हैं हम लोग, तो उसमें हम लोग इको पढ़ेंगे, इको क्या होता है, इको का डेफिनेशन करेंगे, फिर रिवर्बरेशन और सेबाइन फार्मूला। तो इसमें तीन चीज पढ़ना है, इको, रिवर्बरेशन और सेबाइन फार्मूला। ये गाइस जो सेबाइन फार्मूला है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे न्यूमेरिकल भी आता है, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन करेंगे और इसको समझेंगे कि ये क्या है और इसका न्यूमेरिकल बहुत अच्छे से पढ़ना है। फिर देखिए factor affecting acoustical planning of auditorium, ठीक है। तो कौन कौन से फैक्टर पे एकॉस्टिकल प्लानिंग जो होता है ऑडिटोरियम का डिपेंड करता है, वो आपको यहाँ पे पढ़ना है कि factor affecting acoustical planning of auditorium, ठीक है। तो इसको अगर आप पढ़ोगे तो केस वाइज आपको आपके बुक में दे रखा है, अच्छे से समझ में आ जाएगा। गाइज अब बारी है हमारे नेक्स्ट मोमेंट की, जिसमें हम बात करेंगे Important questions के बारे में। तो चलिए देखते हैं चैप्टर वाइज Important क्वेश्चन, और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस Important क्वेश्चन का आपको आंसर मिलेगा। तो गाइज इससे पहले आप ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। सो गाइज अब देखते हैं हम लोग questions को। तो सबसे पहले अगर देखें यूनिट एंड मेजरमेंट में क्वेश्चन, तो वही क्वेश्चन है, how many fundamental units are there in SI system. SI system में कितने फंडामेंटल यूनिट्स होते हैं, तो 7 फंडामेंटल यूनिट होते हैं और उसका पूरा डिटेल आंसर में दिया हुआ है। फिर उसके बाद है एक्सप्लेन सिग्निफिकेंट फिगर। गाइस देखो यहाँ लिखा हुआ है एक्सप्लेन सिग्निफिकेंट फिगर, इसका मतलब ये नहीं कि सिग्निफिकेंट फिगर का डेफिनेशन लिखना है, आपको यहाँ पर रूल लिखना है कि किस तरीके से हम सिग्निफिकेंट फिगर को निकालते हैं, उसका रूल क्या है, ठीक है। उसके बाद है डायमेंशन फार्मूला। अब डायमेंशन फार्मूला लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि खाली डायमेंशन फार्मूला का डेफिनेशन पढ़ना है, नहीं, डायमेंशन फार्मूला निकाला कैसे जाता है और कुछ Important कंपाउंड्स का डायमेंशन फार्मूला आपको सॉल्व करने हैं, वो चीज़ है यहाँ पे। फिर है चौथा चीज डिफाइन प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या होता है उसको डिफाइन करना है। और उसके बाद मोशन में बात करें तो वही चीज explain state and explain law of motion, law of motion को अच्छे से करना है। दूसरा स्केलर एंड वेक्टर क्वांटिटी को डिफरेंस करना है। और तीसरा principle of conservation of linear momentum का जो डेरिवेशन होता है, जो मैंने बताया था टॉपिक में ही कि काफी Important होता है, उसको करना है। फिर गाइस है एंगुलर मोशन। एंगुलर मोशन में सबसे Important चीज what is SHM। SHM क्या होता है, find the expression for the velocity and acceleration of body executing SHM। मतलब आपको निकालना है एक्सप्रेशन किसके लिए, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन के लिए, जो बॉडी एग्जीक्यूट कर रहा है SHM। मतलब कोई बॉडी में SHM हो रहा है तो उसका वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के लिए आपको रिलेशन निकालना है, यानी कि एक्सप्रेशन निकालना है। नेक्स्ट डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन में angular displacement, angular velocity and angular acceleration, ये डेफिनेशन आपको करना है। तीसरा चीज establish the relation between linear velocity and angular velocity. Linear velocity और एंगुलर वेलोसिटी के बीच में रिलेशन करना है। और आपको गाइस यहाँ पे दिख रहा होगा कि जो टॉपिक था उसी टॉपिक से रिलेटेबल यहाँ पे questions हैं, है ना। तो अगर आप questions को भी अच्छे से करते हो तो इनडायरेक्टली वे में आपका टॉपिक भी हो जाता है। आंसर दे रखा है, जल्दी से जाना गाइस, आंसर दे रखा है, आंसर को देखना, अच्छे से समझना और उसको याद करने की कोशिश करना, क्योंकि अगर आप आंसर करते हो तो ऑटोमेटिक आपका टॉपिक भी कवर होता है। नेक्स्ट अगर ग्रेविटेशन की बात करें तो ग्रेविटेशन में state and explain universal law of gravitation. यार यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या होता है उसको एक्सप्लेन करना है। फिर उसके बाद variation of g due to height and depth, g का वेरिएशन हाइट और डेप्थ के केस में क्या होता है, और differentiate between small g and capital G के बीच में आपको एक डिफरेंस पढ़ना है। तो ये गाइस 4 चैप्टर का Important क्वेश्चन हुआ। अभी नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे बाकी के जो चैप्टर्स हैं उनका Important क्वेश्चन। फिर वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आंसर कैसे मिलेगा।
तो चलिए मूव करते हैं, लेकिन उससे पहले आप ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। सो गाइज अब हम पहुंच गए हैं फाइनली अपने लास्ट स्लाइड पे, जहां पे हम लोग बाकी के बचे हुए चैप्टर देखेंगे और यहीं पे आपको पता चलेगा कि आंसर कहां से मिलेगा। तो गाइज देखो, सबसे पहला यहाँ पे जो चैप्टर है वो है वर्क पावर एंड एनर्जी, जिसमें हम लोग देख रहे होंगे differentiate between kinetic energy and potential energy. और उसके बाद गाइज एक न्यूमेरिकल है, इसको पढ़ूंगा तो वीडियो काफी लंबा होगा, तो इसको आप देख लेना स्क्रीनशॉट लेने के बाद आराम से, और इसका भी आंसर दे रखा है तो उसको आराम से समझ लेना। फिर उसके बाद देखो जनरल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, जो कि 24 मार्क्स का है, इसमें इलास्टिसिटी, इसमें सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, what do you mean by the isothermal and adiabatic expansion of gases. Expansion of gas होता है ना, तो उसमें आइसोथर्मल और एडियाबैटिक एक्सपेंशन क्या है उसको डिफरेंस करना है। Explain plane elasticity, Young modulus, bulk modulus and modulus of rigidity. मतलब चार चीज करना है, plane elasticity, Young modulus, bulk modulus and modulus of rigidity, और उन सब के बीच में रिलेशन भी लिखना है। उसके बाद गाइस सरफेस टेंशन की बात करें तो सरफेस टेंशन में यहाँ क्वेश्चन है define surface tension. Surface tension क्या होता है ऑफ अ लिक्विड, मतलब लिक्विड का सरफेस टेंशन क्या होता है और उसका एसआई यूनिट भी आपको लिखना है। और दूसरा क्वेश्चन है what is the effect of impurity and temperature on surface tension. Surface tension actually होता क्या है कि पानी के ऊपर जो सरफेस रहता है ना, उस पर जो ऐसे ऐसे लहर बनता है ना टेंशन, उसी को सरफेस टेंशन बोलते हैं। तो यहाँ पूछ रहा है कि अगर उसमें इंप्योरिटी ऐड कर दे या टेम्परेचर बढ़ा दे तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो वो चीज करना है आपको। Viscosity, what do you mean by, what do you understand by viscosity, viscosity है क्या, इसका define coefficient of viscosity, coefficient of viscosity को डिफाइन करें एंड राइट एसआई यूनिट, और उसका एसआई यूनिट को बताएं। आल्सो एक्सप्लेन स्ट्रीमलाइन, जो कि मैंने पहले बताया था टॉपिक में, streamline, turbulent and critical velocity. और सबसे important state Boyle's law and Charles law, ठीक है, बॉयल्स एंड चार्ली लॉ को अच्छे से आप इसमें करना बहुत ज्यादा Important है। नेक्स्ट है हीट। हीट में हम लोग को देखना है linear expansion, superficial, areal and cubical expansion. चार तरह के एक्सपेंशन को समझना है, linear, superficial, cubical and areal, ठीक है, चार तरह के एक्सपेंशन को समझेंगे, मतलब इसको डिफाइन करना है। Explain the mode of transformation of heat, किस तरीके से हीट का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, तो आप सबको पता है कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन, है ना, तो इन सबको डिटेल करना है। अब आते हैं एकॉस्टिक्स में। तो एकॉस्टिक में गाइस साउंड की अगर बात करें तो यहाँ पे ज्यादातर न्यूमेरिकल होता है, जो आंसर वाला सीट है उसमें न्यूमेरिकल है, मेरे पास जगह नहीं था तो मैंने वो न्यूमेरिकल का क्वेश्चन लिखा नहीं, तो आंसर वाले सीट में वो मिल जाएगा आपको। Define wave motion, amplitude, frequency and wavelength, मतलब चार चीज का डिफाइन करना है, वेव मोशन, एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का, ठीक है। फिर उसके बाद है acoustics of building. Acoustics of building में पूछ रहा है डिफाइन एकॉस्टिक्स, एकॉस्टिक क्या होता है और what are the condition, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था ना टॉपिक में भी यही क्वेश्चन था, what are the condition for good acoustic, acoustic क्या होता है और क्या कंडीशन है गुड एकॉस्टिक होने के। और differentiate between the forced vibration, forced vibration और रेजोनेंस में क्या डिफरेंस है, और इसका एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल आपको दोनों का बताना है।
तो गाइज ये था हमारा पूरा क्वेश्चन, टॉपिक एंड आपको मार्क्स एनालिसिस। अब रहा बात कि आपको इसका आंसर कैसे मिलेगा। तो गाइज आंसर लेने के लिए आपको 2-3 तरीके हैं आपके पास। सबसे पहला तरीका ये है जो कि सबसे बेनिफिशियल तरीका है। उसमें आपको करना क्या है कि आपको आपके अपने क्लासोलॉजी के ऑफिशियल ऐप में जाना है, प्ले स्टोर खोलना है, प्ले स्टोर खोल के सिंपल सर्च मारना है क्लासोलॉजी। क्लासोलॉजी ऐप को इंस्टॉल करने के बाद वहां पे आपको अपना नंबर रजिस्टर करके, जिसमें OTP आएगा 4 डिजिट का, जैसे ही आप रजिस्टर करते हैं तो वहां पे आपको एक कॉर्नर दिखेगा जिसका नाम है फ्री स्टडी मटेरियल। तो जैसे ही आप फ्री स्टडी मटेरियल पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको इसका आंसर देखने को मिलेगा। फ्री स्टडी मटेरियल को स्क्रॉल करना, उसमें लिखा हुआ रहेगा first semester diploma physics answer, तो उसको खोलना और वहां से आपको इसका आंसर मिल जाएगा। पहला ऑप्शन तो ये है। अब गाइस ऐप को इसलिए डाउनलोड करने बोल रहा हूं क्योंकि ऐप में फर्स्ट सेमेस्टर का नोट्स भी अवेलेबल है, ठीक है, प्रीवियस ईयर के questions भी अवेलेबल है, ये भी अवेलेबल है, मतलब आने वाले जितने भी लेक्चर्स होते हैं उनका नोट्स प्रॉपरली ऐप में अवेलेबल होता है और आपके वो 6 सेमेस्टर तक का अवेलेबल होता है। तो इसीलिए अगर आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा, क्योंकि इसमें हर लेक्चर का मतलब नोट्स डाला जाता है, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर का हो चाहे वो सेकंड सेमेस्टर का हो, ठीक है। पहला ऑप्शन तो ये है। दूसरा ऑप्शन ये है गाइस कि नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group का लिंक दे रखा है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, तो उसमें ज्वाइन हो जाओ, उसमें ज्वाइन होके मांग लो, वो वहाँ पे मैं भेज दूंगा। और तीसरा जो कि बहुत अच्छा है, टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दे रखा है, टेलीग्राम ग्रुप में जाओ और उसमें जाके मीडिया सेक्शन में जाना या फाइल के सेक्शन में जाना, वहाँ पे फाइल पहले से अपलोडेड है तो वो देख सकते हो। और चौथा कि आप मेरे से सोशली कांटेक्ट कर सकते हो, जो कि मेरे इंस्टा आईडी दिया हुआ होगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में नीचे इंस्टा आईडी है, वहां पे आप मेरे से सोशली कांटेक्ट कर सकते हो और कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हो, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप आंसर ले सकते हो और आगे बहुत सारा वीडियो आएगा Important क्वेश्चन को लेके और आपके लेक्चर्स को लेके। हो सके तो मैं physics का लेक्चर भी लेकर के आऊँ पूरे फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, तो चैनल पे बने रहना और अपने स्टडी को पीक पे रखना। Thanks for watching my video guys.